इस देश की पुलिस के पास अनोखी लगजरी कार, भारत में नहीं अंबानी के भी पास, पुलिस की कार में रफ्तार ना हो यह मुम्किन नहीं, बिना रफ्तार पुलिस की गाड़ियों का कोई मोल भी नहीं। पुलिस की ऐसी सवारी है, जो भारत देश में अंबानी की है, हो गए नहेरान, धरसल हम बात कर रहे हैं जर्मनी पुलिस की, जर्मनी की पुलिस अपनी लगजरी कारों की सवारी को लेकर कई बार चर्चा का विश्य बनी है, इनकी आकरशक गाड़ियां देखकर कोई भी दात पुलिस की जरूरतों को पूरा कर सके, यह कार करीब 50 साल से जर्मनी की पुलिस द्वारा प्रयोग की जा रही है, गहर तलब हो, करीब 4 साल पहले इसे 86,000 डॉलर में निलाम किया गया था, मॉसरीज बेंजस ख्लैज, भारत में इस कार को सबसे धनी आदमी के गयराज में ही देखा सकता है, कमपनी ने 5 मसरडीज कारों को मॉडिफाई किया, जिसमें कई अनोखे फीचर्स दिये गए हैं, बात करें, कीमत की तो इस कार की कीमत 1 दशमलव 2 मिलियन यूरो है, बता दें, इस कार को भी हाल ही में महज 10,000 यूरो में निलाम किया गया था, बी एम दबलू मड, अगर आपने मिशन इंपॉसिबल 5 मूवी देखी है, तो आपको याद होगा कि कैसे बायो मेट्रिक से बी एम डव्यू एम 3 कार स्टार्ट हो ज की टॉप स्पीड 249 किलोमीटर प्रदि घंटे की है, पोर्ष 365, पोर्षे 356 B कैब्रियों को जर्मनी की पुलिस गश्ट के लिए उप्योग करती थी, इस कार को भी 50 साल पहले पुलिस को सौपा गया, जो जर्मनी पुलिस के साथ कुछ सालों तक रही, हाला कि इस कार को आसियत है कि इसके इस्तिमाल से प्रदूशन नहीं होता है, वहीं इसका एंजन इतना साइलेंट है कि इसके आने की किसी को भनक तक नहीं लगती, यह एक चार्ज पर 118 हमिल तक का ही सफर करती है, मौसरीज पेंज सी एलेस वी बारा, इस कार का स्पीड के मामले में कोई तो आट तो दी आर आट जी टी आर, आई आडी की कारों को मोडिफाई करने के लिए जर्मनी की कंपनी ने एबी टी को नियुक्त किया गया है, इस कार में 5.2 लीटर की ख्रमता का वी बस इंजन दिया गया है, जो 620 HP की पावर जनरेट करता है, कार को 0-100 km की स्पीड पकरने मे मेहज 3.2 से के इनका समय लगता है, वहीं इसकी टॉप स्पीड 325 किलोमीटर प्रदिल घंटा है, जर्मनी और रफ्तार का पुराना रिष्टा है, इसलिए यहां की पुलिस के पास भी बेहतरीन हाई स्पीड कार पाई जाती है